Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh state electricity board में असिस्टेंट इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर Electrical की करंट वैकेंसीज़ के बारे में। तो इसके लगा इसके बारे में आप लगातार अपडेट मांग रहे थे, तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, कुछ इन्फॉर्मेटिव पॉइंट के ऊपर भी हम बात करेंगे। तो ये लेटेस्ट RTI reply आप देख सकते हो असिस्टेंट असिस्टेंट इंजीनियर Electrical के रिगार्डिंग 31 मार्च को जो था वो RTI लगाई गई थी, अभी रिसेंटली इसका रिप्लाई पहुंचा है। तो यहाँ पे जो पहला पॉइंट है वहाँ पे वैकेंसी पूछी गई थी असिस्टेंट इंजीनियर Electrical की, जिसमें उन्होंने बताया कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यानी टेस्ट के माध्यम से जो पोस्टें फिल होंगी वो 98 है इस टाइम पे वेकेंट और प्रमोशन वाली 15 है। नेक्स्ट पॉइंट जो पॉइंट नंबर टू है और पॉइंट नंबर थ्री है, वहाँ पे जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की पोस्टें होती हैं उनके बारे में पूछा गया था। तो उन्होंने बता दिया कि 76 पोस्टें जो है वो पेंडिंग है फिलहाल के लिए। Himachal Pradesh public service commission के माध्यम से आपने जो एग्ज़ाम देखा था जिसका भी फाइनल रिजल्ट आ चुका है, लेकिन वहाँ पे अभी तक ज्वाइनिंग लेटर जो है वो सिलेक्टेड कैंडिडेट को नहीं पहुँचे हैं। तो उनका नेक्स्ट स्टेटस पूछा गया है कि जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की प्रोसेस होगी तो वहाँ पे नेक्स्ट कोई वैकेंसीज, तो उसमें भी इन्होंने बोल दिया कि अभी पेंडिंग है, तो उसके बाद ये नई वैकेंसीज के बारे में सोचेंगे। और no process in under consideration due to reason, तो इन्होंने बता दिया कि प्रपोजल पहले का है अभी जो कि पेंडिंग है, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी वैकेंसी का अगर प्रपोजल पेंडिंग है, लगातार मैं आपको बताता रहता हूँ कि अगर कोई भी वैकेंसी डिले होती है तो उसकी वजह से उसी डिपार्टमेंट में अगर नेक्स्ट वैकेंसीज आनी भी होती है तो वो भी पेंडिंग हो जाती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें जूनियर इंजीनियर Electrical का, तो सबसे पहले उन्होंने बता दिया कि टोटल जो पोस्ट हैं इस टाइम पे प्रेजेंट है जे Electrical के डिपार्टमेंट में तो वन वन फोर्टी फाइव है। उसके बाद इन्होंने बताया कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की यहाँ पे सौ पोस्टें वेकेंट है और इसका जो स्टेटस है वो उन्होंने सौ पोस्टें जो है वो रिक्रूटिंग एजेंसी को भेजी हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की, जो कि अंडर प्रोसेस हैं, जिसकी आपने 78 वैकेंसीज देख ली हैं। HPSSC के माध्यम से उनकी एडवर्टाइजमेंट हुई थी, अभी आपको उनके advertisement Himachal Pradesh public service commission Shimla के माध्यम से देखने को मिलेगी और वहीं एग्ज़ाम करवाएंगे। इसके बाद इन्होंने पूछा है कि वार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन की क्या कोई पोस्टें हैं, तो उन्होंने नील यहाँ पे लिख दिया है। तो ये टोटल डिटेल है जो कि मैंने आपको बता दी। तो यहाँ पे ऐसा है कि अब मतलब फ्यूचर में आपको कुछ टाइम के लिए हो सकता है कि Himachal Pradesh state electricity board में ज़्यादा वैकेंसी नहीं देखने को मिले। और अभी Electrical में ऐसा है कि TCL में जो वैकेंसीज़ है वो भी आपको नेक्स्ट अगर जो अभी नए टेस्टिंग एजेंसी की बात चल रही है तो उसके माध्यम से देखने को मिले। लेकिन लगातार जो स्टेटमेंट दी जा रही है तो उसमें तो Himachal Pradesh public service commission का इनाम लिया जा रहा है कि वही नई भर्तियाँ भी करवाएंगे। उधर से Himachal Pradesh public service commission कहता है कि हम सिर्फ जो पेंडिंग एक एडवर्टाइजमेंट थी HPSSC Hamirpur की वही करवाएंगे। तो यहाँ पे जो सिचुएशन है वो बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड है, तो देखते हैं कि यहाँ पे क्या होता है। बाकी I hope आपको ये अपडेट अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।